आज हम करेंगे Teaching of English का मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो पिछले पेपर्स में भी आया है, objectives and methodology of teaching poetry. ये क्वेश्चन पिछले ईयर के पेपर में भी आया है कि explain the objective and methodology of teaching poetry.
Definition and nature of poetry. Poetry एक ऐसी भाषा की कला है जो सिर्फ जानकारी देने के लिए नहीं होती, बल्कि आनंद और खुशी के लिए होती है। इसे अक्सर the best words in their best order कहा जाता है, मतलब सबसे अच्छे शब्दों का सबसे अच्छे तरीके से उपयोग करना। कुछ प्रसिद्ध परिभाषाएं इस प्रकार हैं। Wordsworth, the spontaneous overflow of powerful feelings, मतलब कवि की भावनाओं का स्वाभाविक प्रवाह। Milton, simple, sensuous and passionate, यानी सरल, संवेदनशील और भावुक। Matthew Arnold, criticism of life, जीवन की आलोचना। S Subrahmanyam, a thing of beauty in form, thought, mood and feelings, रूप, विचार, मूड और भावनाओं में सुंदरता की चीज। General objectives of teaching poetry. एक, लिसनिंग प्रैक्टिस, कविताओं को सुनकर सुनने की क्षमता बढ़ाना, जैसे द रोड नॉट टेकन सुनना। दो, रेसिटेशन स्किल्स, छात्रों को सही उच्चारण और भावनात्मक अभिव्यक्ति के साथ कविता पाठ सिखाना, जैसे ओजीमैंडियस। तीन, एप्रिशिएशन ऑफ ब्यूटी, कविता की सुंदरता, तुक और शैली की सराहना करना, जैसे द रेवन। चार, एंजॉयमेंट ऑफ लर्निंग, सीखने को एक आनंददायक अनुभव बनाना, जैसे जैबरवॉकी पढ़ना। पाँच, लैंग्वेज स्किल्स, उच्चारण, शब्दावली और लय को समझना, जैसे do not go gentle into the good night. छह, लिटरेरी लव, साहित्य के प्रति प्रेम विकसित करना, जैसे ए रेड रेड रोज पढ़कर। सात, कॉम्प्रहेंशन, कविता में निहित विचारों और कल्पनाओं को समझना, जैसे डैफोडिल्स। आठ, एस्थेटिक सेंस, कविता की सौंदर्यात्मक पहलुओं की सराहना करना, जैसे ode to a nightingale. Methods of teaching poetry. एक, सॉन्ग मेथड, संगीत और लय का उपयोग करके कविता सिखाना, जैसे the owl and the pussycat. दो, एक्शन मेथड, क्रियाओं के माध्यम से कविता का अर्थ समझाना, जैसे if you happy and you know it. तीन, मीनिंग मेथड, कविता पढ़ने के बाद शब्दों के अर्थ को समझाना, जैसे stopping by woods on a snowy evening. चार, एक्सप्लेनेशन मेथड, पहले कविता का मॉडल रीडिंग करें, फिर उसके अर्थ की व्याख्या करें, जैसे द टाइगर। पाँच, एनालिटिकल मेथड, कविता को भागों में बांटकर अर्थ पर चर्चा करना, जैसे the love song of J Alfred Prufrock. छह, डिस्कोर्स मेथड, कविता से जुड़े कहानियों और घटनाओं पर चर्चा करना, जैसे ओजीमैंडियस। सात, अप्रिशिएटिव मेथड, भाषा, विचार और सुंदरता पर ध्यान देते हुए कविता का विश्लेषण करना, जैसे ode to the west wind. आठ, कंपैरेटिव मेथड, अलग अलग कवियों की कविताओं की तुलना करना, जैसे सोनेट 18 और how do I love thee.
Thank you. Like, comment, share and subscribe Pulse YouTube channel.